नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं क्या भारत में धार्मिक स्वतंत्रता यानी जो Religious Freedom है, धर्म को मानने की जो स्वतंत्रता है भारत के अंदर, क्या वो कम हो रही है? क्योंकि जैसी रिपोर्ट आ रही है, अभी हाल ही फिलहाल में एक रिपोर्ट आई, कहा कि भारत के अंदर ह्यूमन राइट्स जो हैं उनका उल्लंघन हो रहा है। अब फिर से एक रिपोर्ट आई, कहा गया कि धार्मिक स्वतंत्रता कम हो रही है। तो ये भारत के ऊपर जैसी रिपोर्ट दी जा रही है, एक बार इन एजेंसी को भी हम देखने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अभी देखिए, एक अमेरिकी जो एजेंसी है, अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग यानी US Commission on International Religious Freedom, इसकी शॉर्ट फॉर्म होगी USCIRF। इस जो एजेंसी है या एनजीओ है जो भी है, इसने क्या किया, एक वार्षिक रिपोर्ट में भारत को दूसरे साल यानी इसने पिछले साल यानी 2020 की अपनी रिपोर्ट में और अब ये 2021 की इन्होंने निकाली है, और इन दोनों साल के अंदर भारत को एक कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न यानी जहां पर धर्म का मतलब कि धार्मिक स्वतंत्रता का सर्वाधिक उल्लंघन हो रहा है, उन कंट्रीज में शामिल करने की सिफारिश की है यहां पर USCIRF ने। अब ये USCIRF जो है शायद अपने देश में नहीं देखता होगा कि इसके देश में यानी यूएस में क्या होता है। अभी इनसे ब्लैक और व्हाइट का जो यहां पर कंफ्लिक्ट चल रहा था वो इनसे संभलता नहीं है। ये आ जाते हैं दूसरे देशों के ऊपर अपनी रिपोर्ट देने। बहुत अच्छे भैया, यहाँ अगर इनसे हमारे देश में जितने धर्म है अगर इनके यूएस के अंदर ले जाके रख देना तो इनके देश के टुकड़े होते टाइम नहीं लगेगा। हमारे देश में जहां पर हम प्यार से कोई भी यहां पर बात करें भारत के अंदर कितने सारे यहाँ पर रिलीजन है, पूरी दुनिया में जितने रिलीजन होंगे डेफिनेटली भारत के अंदर वो रिलीजन आपको मिलेगा ही मिलेगा। और जिस तरीके से भारत में धर्म के लिए स्वतंत्रता दी जाती है, लोग अपने धर्म को मान सकते हैं, प्रचार कर सकते हैं। इवन भारत के संविधान में Article 25 की अगर आप बात करते हैं, 25 से लेकर 28, और माइनॉरिटीज के लिए Article 29 और Article 30 स्पेशली यहां पर कहा गया है कि आप माइनॉरिटीज हैं, अल्पसंख्यक हैं, उनका भी उत्थान किया जाएगा। इतना बढ़िया कॉन्स्टिट्यूशन भारत के अंदर दिया गया और यहां पर भारत में इतनी अच्छे से स्वतंत्रता दी जाती है हर धर्म को, बावजूद इसके USCIRF जैसी ये जो एजेंसीज हैं कहीं ना कहीं अपने एक बायस्ड रिव्यू रखती हैं भारत के लिए। आप देख लीजिए यहां पर, और इन्होंने अभी थोड़ी देर थोड़े दिन पहले एक रिपोर्ट तो निकाली थी जिसमें मानवाधिकारों की रिपोर्ट इन्होंने कहा था कि भारत में मानवाधिकारों का उल्लंघन बहुत हो रहा है। यानी यहाँ पर स्पेशली यहाँ ये जो रिपोर्ट लेके आए हैं USCIRF और ये जो मानवाधिकार, इसमें सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर कम्युनिटी यानी Muslim कम्युनिटी की बात की गई है। कहा गया कि Muslim यहाँ पर सुरक्षित नहीं है या फिर मुस्लिमों के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, जो अल्पसंख्यक है उनके अधिकारों की रक्षा यहाँ पर नहीं हो रही है। खासकर ये इसी के ऊपर बात करते हैं, इनसे और कोई बात नहीं होती है। क्लियर। अब यहाँ पर USCIRF के बारे में बात कर लेते हैं। ये एक स्वतंत्र यानी इंडिपेंडेंट एजेंसी है, द्विदलीय एक अमेरिकी संघीय सरकारी आयोग है जो विदेशों के अंदर जितने भी जो देश हैं वहां पर इन्होंने ठेका उठा रखा है। इस बात का ठेका उठा रखा है कि धर्म या विश्वास की जो स्वतंत्रता है, यानी जो दूसरे देश में जो लोग हैं, मतलब कि ये दूसरे देशों में जाके देखते हैं कि वहां पर लोगों को धर्म मानने की स्वतंत्रता कितनी दी जा रही है, दी जा रही है, नहीं दी जा रही है। और इसकी ये एक एडवाइजरी बॉडी है, बॉडी है यूएस Congress की। और यहाँ पर USCIRF का 2022 की वार्षिक रिपोर्ट विदेशों में धर्म या विश्वास की स्वतंत्रता के अमेरिकी सरकार के प्रचार को बढ़ाने के लिए सिफारिशें प्रदान की गई। यानी अमेरिका ने जो ठेका उठा रखा है कि वो देखेगा कि यहाँ पर स्वतंत्रता का यानी धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन हो रहा है नहीं हो रहा, उसको सिफारिश देती है ये USCIRF। और इसका मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी में। अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम की निष्क्रियता के बाद 1998 में अमेरिकी सरकार ने इसे स्थापित किया था। अब यहां पर ये एक परंपरागत रूप से बात करें तो भारत इसकी व्यू को मानता ही नहीं है। भारत कहता है कौन हो तुम जो हमारे देश को तुम ये सर्टिफिकेट बांटने आए हो कि बोलोगे कि यहाँ पर भारत में धार्मिक स्वतंत्रता कम हो रही है या भारत के अंदर धार्मिक स्वतंत्रता या मानवाधिकार जो है वो कम हो रहे हैं। भाई बात करो, भारत एक Secular कंट्री है जहां पर हम हर धर्म को प्रमोट करने की इजाजत देते हैं। इतनी बढ़िया, इतना बढ़िया देश, इतने बढ़िया पैमाने के ऊपर हमारे देश में डेमोक्रेसी चलती है, वहां पर हमें ये लोग बैठकर सर्टिफिकेट दे रहे हैं जिनसे एक मुद्दा नहीं संभलता। मैं ये फिर से कह रहा हूं, अगर इनके देश में यहाँ पर जितने भी हमारे देश के अंदर धर्म है उनके उतने ही धर्म इनके देश में हो जाएंगे, इनके टुकड़े होते टाइम नहीं लगेगा। ये हमें हमें पाठ पढ़ा रहे हैं कि हमारे देश के अंदर धार्मिक स्वतंत्रता कम हो रही है। और इस रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर देखिए, ये पढ़ना इसलिए पड़ जाता है क्योंकि एग्जाम में इन जैसी रिपोर्ट्स को पूछ लिया जाता है। फिर भी देखिए इस रिपोर्ट की जो विशेषता इन्होंने बोली है, ये दो तरीके के समूह पेश करती है। एक है CPC, country of particular concern, जिसमें भारत को डालने की इन्होंने बात की है। एक है स्पेशल वॉच लिस्ट और एक और आती है ईपीसी, यानी ये काफी खराब कंट्रीज को दिया जाता है। अच्छा, यहां पर सीपीसी की बात करें, ये एक अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम 1998 के अंतर्गत धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन के आधार पर देशों को विशेष चिंता वाले देश यानी कंट्रीज़ ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में नामित, यानी उनको रजिस्टर कराने की, उनको शामिल करने की बात करती है, उनको सिफारिश करवाती है। एक आता है special watch list. Special watch list में उन देशों को शामिल किया जाता है जिन देशों की सरकारों द्वारा गंभीर रूप से धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन किया जाता है और जिन पर ऐसा करने के आरोप होते हैं। और यहाँ पर एक और रिपोर्ट आती है इनसे भी ज्यादा, जो एंटिटीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, जिसमें ज्यादा ही हालात खराब हो गए उनको ईपीसी के में डाल दिए जाते हैं। अब इसके बाद बात करें, इस रिपोर्ट में वर्ष 2021 में दौरान धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित महत्वपूर्ण वैश्विक विकास और प्रवृत्तियों पर भी प्रकाश डाला था, जिसमें वे भी देश शामिल थे जो सीपीसी या एसडब्ल्यूएल सिफारिशों के मानदंडों को पूरा नहीं कर पाए थे। और ये जो रिपोर्ट अपनी देते हैं कोविड नाइन्टीन, अभी जो इन्होंने दी है, इसमें क्या है, कोविड नाइन्टीन महामारी, धार्मिक स्वतंत्रता, जो ईश्वर का मजाक उड़ाते हैं, निंदा करते हैं, जो हेट स्पीच कानून परिवर्तन है किसी देश के अंदर, मतलब कि हेट स्पीच को कैसे टैकल किया जाए, ऐसे जैसे कानून है किसी देश के अंदर, अंतर्राष्ट्रीय दमन, यूरोप में धार्मिक असहिष्णुता यानी इंटॉलरेंस जैसे बढ़ रही है, और यहाँ पर दक्षिण एशिया के अंदर धार्मिक स्वतंत्रता की बिगड़ती स्थिति, धार्मिक स्वतंत्रता की चिंताओं को बढ़ाने वाली राजनीतिक उथल-पुथल, ये तमाम बातों को ये नजर में रखते हैं। अब यहाँ पर USCIRF की जो नवीनतम सिफारिश है, देखिए सीपीसी सूची में के लिए इन्होंने जो बोले हैं, भारत के अलावा सीपीसी में काफी सारे देश इन्होंने कहा है कि इनको डालना चाहिए, जैसे अफगानिस्तान, नाइजीरिया, सीरिया, वियतनाम, और सीपीसी के अंदर म्यांमार, चीन, इरिट्रिया, ईरान, उत्तर कोरिया, पाकिस्तान, रूस, सऊदी अरब, तजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान को भी नामित करने की अनुशंसा की गई है। विशेष निगरानी सूची के लिए यानी एसडब्ल्यूएल के लिए, स्पेशल वॉच लिस्ट के लिए अल्जीरिया, क्यूबा, निकारागुआ को वर्ष 2021 में इस सूची में रखा गया। अन्य देशों में यहाँ पर कौन आते हैं, अजरबैजान आ गए, सीआर आ गया, मिस्र, इंडोनेशिया, इराक, कजाकिस्तान, मलेशिया, तुर्की और उज्बेकिस्तान इसमें शामिल आ जाते हैं। और ईपीसी में Al Shabaab, Boko Haram, Houthis, Hayat Tahrir al Sham, Islamic State in the Greater Sahara, Islamic State in West अफ्रीकी प्रोविंस और जमात नस्र अल इस्लाम वोल मुस्लिमीन, ये सब चीजें इसके अंदर, मतलब कि ये जो देश हैं, ये जो क्षेत्र हैं, वो इस ईपीसी के अंदर शामिल किए गए हैं। और भारत के बारे में जो इन्होंने चिंता जो बताई है, इन्होंने कहा है कि देखिए इस रिपोर्ट में बोला गया है कि भारत के अंदर महत्वपूर्ण आवाजों का दमन किया जाता है। महत्वपूर्ण आवाजों का दमन का मतलब है यहाँ पर लोगों को बोलने ही नहीं दिया जा रहा। स्पेशली विशेष रूप से जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ बोला है अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक बोले तो Muslim, यहाँ पर इन्होंने पर्टिकुलरली बात की है कि Muslim समुदाय को यहाँ पर बोलने नहीं दिया जा रहा। ये हमको सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, ये USCIRF जो हमें सर्टिफिकेट इस तरीके के दे रहे हैं कि बोलने नहीं दिया जाए। एक इन्होंने कश्मीर की बात की है, भाई तुम बहुत कौन हो कश्मीर के ऊपर बात करने वाले। इन्होंने बोला कि देखिए कश्मीर के अंदर मानवाधिकार कार्यकर्ता जो थे खुर्रम परवेज, उसकी गिरफ्तारी हो गई जुलाई 2021 में एक जो काफी बुजुर्ग इंसान थे फादर स्टेन स्वामी, उनकी मौत का उल्लेख किया है, जिनको यूपीए, यूएपीए के तहत, यानी यूएपीए 1967 जो एक एक्ट है हमारे देश के अंदर, उसके अंदर इनको गिरफ्तार किया गया था और 2020 में इनको गिरफ्तार किया गया था। अभी फिलहाल इनकी मौत हो चुकी है। अब इनके बारे में बोला कि देखिए कितना मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, बहुत अच्छे, ये पूरी रिपोर्ट नहीं देंगे, एक पर्टिकुलर चीज तुम्हें निकाल कर देंगे, बताएंगे कि देखिए कितना बुरा हो रहा है। अभी एमनेस्टी इंटरनेशनल ने यहाँ पर क्या भारत के लिए ट्वीट किया, देखिए Muslim के लिए जैसे यहाँ पर बुलडोजर चलाए जा रहे हैं, जहांगीरपुरी में जैसे वो इलीगल इंक्रोचमेंट थी उसको तोड़ा गया था, यानी इलीगल तरीके से लोगों ने सड़कों के ऊपर अपने ठेले लगा रखे थे, उनको हटाया गया था। तो यहां पर इन्होंने क्या लिख दिया था, देखिए रे ये तो Muslim लोगों के खिलाफ कितनी ज्यादतियां कर रहे हैं, इस तरीके की रिपोर्ट निकाली थी इंटरनेशनल एमनेस्टी इंटरनेशनल ने। और यहां पर अगली ही बात ये क्या लिखते हैं, रिपोर्ट में गैर सरकारी संगठन जो एनजीओ होते हैं ना, उनके सामने आने वाली चुनौतियां, विशेष रूप से विदेशी फंडिंग के बारे में इन्होंने बात की है कि उनको विदेश से रुपया नहीं लाने देते। भाई भारत के अंदर एक एमनेस्टी इंटरनेशनल हुआ करती थी पहले, भारत सरकार ने उससे पूछा कि अपने ना कागज जमा करा दो कि आपके पास पैसे कहां से आते हैं, कृपया करके इतनी इंफॉर्मेशन दे दीजिए। लेकिन एमनेस्टी इंटरनेशनल बोली देखिए हम तो दे नहीं सकते, तो भारत सरकार ने कहा यहां से ना नौ तो ग्यारह हो जाओ, रफा चक्कर हो जाओ, यहां से अपना सामान चक्किए। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल यहां से रफा दफा हो गई। तो बोला जा बोला गया कि देखिए ये एनजीओ को काम ही नहीं करने दे रहे। भाई हमारा देश, हमारे देश में कुछ कानून है, उन कानून को फॉलो करना होता है। इन इन बेवकूफों को शायद वो चीज समझ नहीं आएगी। और यहाँ पर बोला गया है देखिए यहाँ धर्मांतरण विरोधी कानून पर भी प्रकाश डाला है, यानी अभी हाल फिलहाल में कर्नाटक के अंदर एंटी एंटी कन्वर्जन लॉ को लागू किया गया। अब एंटी कन्वर्जन लॉ भाई साहब ने शायद पढ़ा नहीं होगा पूरे अच्छे से, और इन्होंने रिपोर्ट छेप दी होगी। ऊपर की हेडलाइन देखिए, एंटी कन्वर्जन लॉ ला दिया गया है कर्नाटक के अंदर। एक्चुअल में क्या था, कर्नाटक में जो दलित समुदाय है, जो गरीब जो लोग हैं, उनको पैसे देकर उनका कन्वर्जन किया जा रहा था। तो बाहर जो कर्नाटक है उन्होंने क्या किया, वहां पर एंटी कन्वर्जन लॉ लगा दिया। तो वहां पर ये नहीं है कि आप नहीं कर सकते कन्वर्ट करना अपने आप को, अगर आप चाहते हो Hindu मुझे Muslim बनना है या ईसाई बनना है, आप बेशक बन सकते हो, आपकी अपनी वहां पे इच्छा होनी चाहिए, कोई किसी को रोक नहीं रहा है। लेकिन इन भाई साहबों ने, इनके ने, ये जो एजेंसी, इन्होंने क्या बोला, देखिए ये तो भैया परिवर्तित हुए जो Hindu हैं उनको खोज रहे हैं घर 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 जाके, वे उनसे पूछ रहे हैं कि आप खुश हो कन्वर्ट होके या नहीं हो, या वापस आना चाहते हो, या आपको जबरदस्ती किया गया। तो ये पूरी रिपोर्ट नहीं बताएंगे, ऊपर ऊपर की आपको एक ऐसी रिपोर्ट पेश करके दे देंगे जहां पर लगेगा कि ओहो भारत में तो भाई बहुत ही माहौल खराब हो गया। अरे अपने देश का संभालो ना तुम। ये जो अभी तुमने जैसे हवाला दिया गया है इनकी रिपोर्ट के अंदर मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। जब इस रिपोर्ट को इन्होंने प्रकाशित किया था उससे कुछ दिन पहले अमेरिका के अंदर ही सिख समुदाय के ऊपर जैसे अटैक किया गया था, तब तो इनकी आवाज नहीं निकली थी। भारत के ऊपर तो बड़ी आवाजें निकल जाती हैं इनकी। अब बात करें भारत के अंदर स्वतंत्रता की स्थिति, देखिए हमारे देश के अंदर संविधान है और उस संविधान के अकॉर्डिंग हम चलते हैं। Article 25 से लेकर 28 तक जहां पर हम बात करें धार्मिक स्वतंत्रता का एक मौलिक अधिकार हमारे सामने दिया गया।
25 आर्टिकल ये बोलता है कि किसी व्यक्ति को अपने धर्म को मानने या अपने ईश्वर तक जैसे उनको प्रार्थना करनी है वो कर सकते हैं, उनको वो अधिकार है कि भाई कोई इंसान अपने ईश्वर से कैसे कनेक्ट होता है वो अपनी इच्छा से वैसे कर सकता है और अपने धर्म को मान सकता है। इवन मान नहीं, उसका प्रचार भी कर सकता है, लोगों के सामने आके मतलब ऐलान भी कर सकता है कि मैं Hindu हूं, मैं Muslim हूं, मैं ईसाई हूं। ये सारी स्वतंत्रता दी गई है Article 25 में। Article 26 कहता है कि धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता है कि आप अपने Religious Freedom को या फिर रिलीजियस अफेयर को आजादी से निभा सकते हैं। Article 27 रिलीजियस के नाम पर टैक्स वसूला नहीं जाएगा भारत के अंदर, यह बात बोली गई है 27 आर्टिकल में। 28 आर्टिकल में बोला गया है कि जो धार्मिक इंस्टीट्यूशन वहां पर कुछ Religious Freedom मतलब कि रिलीजियम रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस दी जा सकती हैं, ऐसी बातें यहां पर Article 28 में बोली गई है। और इनके अलावा भारत में 29 और 30 आर्टिकल हैं जो बात करते हैं स्पेशली अल्पसंख्यकों के लिए। अब इन बेवकूफों से शायद ये अल्पसंख्यक पढ़ा नहीं गया होगा यहाँ पर, ये पढ़ेंगे क्यों? इनको तो रिपोर्ट छापनी है ना, उनको अपने आप को ऐसा Secular, बहुत बड़ा लिबरल अपने आप को रिप्रेजेंट करना है दुनिया के सामने, और ये इन्होंने रिपोर्ट दे दी। इस तरीके की बायस्ड रिपोर्ट देखकर गुस्सा तो बहुत आता है, लेकिन क्या करें, अभी तो फिलहाल हम यही बना सकते हैं वीडियो। क्या उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ गई होगी कि हमारे देश के अंदर कैसी Religious Freedom है। अभी देखिए, अभी काफी सारे बोलेंगे कि सर अभी हाल ही में जैसे कि कुछ चीजें चली हुई हैं, कुछ बयानबाजी चल रही है। देखिए, जहां पर कुछ बर्तन होते हैं ना तो उनमें आवाज होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि घर तोड़ दिया जाए वहां पर। समझ रहे हो इस बात को? हमारे देश में बेशक है Hindu Muslim ईसाई, थोड़ी बहुत तू तू मैं मैं हो जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि किसी को मतलब अब यहाँ पर उनको जीने का अधिकार ही छोड़ दिया। किसी को जीने का अधिकार ऐसे नहीं छीना नहीं गए हैं, सबको जीने का अधिकार है, सबको स्वतंत्रता है और उनके ऊपर कार्रवाई हो भी रही है। इन सब चीजों को आपको ध्यान में रखना है और किसी भी अफवाह को फैलने से रोकना है। हम हमारे देश की इज्जत हम खुद बना सकते हैं, बिगाड़ सकते हैं। इन जैसी झूठी रिपोर्ट्स को सरेआम अगर लोगों को बताएंगे, काफी सारे लोग इस रिपोर्ट को मान के बैठ जाएंगे, लेकिन उनको समझाने का कर्तव्य हमारा ही बनता है। हम इस देश में रह रहे हैं, हमने देखा नहीं है क्या इन चीजों को? हम समझते हैं इन चीजों को। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। वीडियो समझ में आई है तो बेशक लाइक करें इसको, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता ही चुका हूं। पीडीएफ जो है आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया है, तो वहां से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल को शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ वीडियो को भी आप शेयर कर सकते हैं, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.